नमस्कार, जय हिंद साथियों, स्वागत करते हैं आपका अपने YouTube channel NAUKRI CHAUPAL में। साथियों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं CRPF की तरफ से जो ट्रेड्समैन की बम्पर भर्ती निकल के आई उसके बारे में। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर कांस्टेबल और ट्रेड्समैन के लिए यहाँ पर बम्पर भर्ती निकल के आ चुकी है। कुल कुल पोस्ट की बात करें तो यहाँ पर 9212 पोस्ट के लिए निकली हुई है। टेंथ पास कैंडिडेट्स इस भर्ती में भाग ले सकते हैं। और दोस्तों, इस भर्ती के लिए आप कब से फॉर्म फिलअप कर सकते हैं तो मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं, 27 मार्च 2023 से इस भर्ती के लिए फॉर्म फिलअप करने का स्टार्टिंग डेट है। ऑल ओवर इंडिया के मेल हो या फीमेल कैंडिडेट्स इस भर्ती में भाग ले सकते हैं। तो चलिए हम लोग बात करते हैं इस भर्ती के बारे में फुल डिटेल्स में। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को जरूर से एक लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा और नए नए भर्ती के अपडेट पाने के लिए चैनल के साथ जुड़े रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा, ताकि दोस्तों जब भी मैं अपने चैनल पे नए नए वीडियो अपलोड करूं आपके पास मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंच जाया करेगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और जानते हैं इस भर्ती के बारे में। जैसे कि दोस्तों मैंने आप सभी को बता दिया, कांस्टेबल टेक्निकल और ट्रेड्समैन के लिए भर्ती निकल के आई। कुल पोस्ट की बात करें तो यहाँ पर 9212 पोस्ट के लिए भर्ती निकल के आई है। चलिए यहाँ पर देखते हैं कौन कौन से पोस्ट के लिए भर्ती है। तो दोस्तों यहाँ पर कांस्टेबल ड्राइवर, मोची, motor mechanic, carpenter, tailor, band, cook, माली, पेंटर, सफाई कर्मचारी, धोबी और बार्बर के लिए भर्ती निकल के आई हुई है। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट बातों को यहाँ पे देखने वाले हैं। सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेट की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर 27/3/2023 से इस भर्ती के लिए ऑनलाइन माध्यम से फॉर्म फिलअप करने का स्टार्टिंग डेट है और आप 25/4/2023 यानी कि 25 अप्रैल 2023 तक आप इस भर्ती के लिए ऑनलाइन माध्यम से फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। फी पेमेंट करने का लास्ट डेट है दोस्तों 25/4/2023। और दोस्तों इस भर्ती के लिए एग्जाम आपका होने वाली है 1 से 13 जुलाई के बीच। एडमिट कार्ड दोस्तों आप 20/6/2023 से एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। वहीं दोस्तों यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए सौ रुपये लगने वाली है। एसटी एससी और फीमेल कैंडिडेट्स जो कोई भी कैटेगरी से आते हैं उन सभी के लिए कोई भी फी नहीं लगने वाली, यानी कि जीरो रुपये फी लगने वाली है। दोस्तों यहाँ पर फी पेमेंट आप debit card, credit card, net banking और ऑफलाइन चलान के थ्रू कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पर ड्राइवर पोस्ट के लिए आपका 21 से 27 वर्ष के बीच होना जरूरी है। वहीं दोस्तों अदर पोस्ट के लिए 18 से 23 वर्ष मांगा गया है। यहाँ पर कैटेगरी के अनुसार एज में भी छूट दी गई है। टोटल पोस्ट की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर जैसे मैंने बता दिया 9212 पोस्ट के लिए भर्ती निकल के आई है। वहीं दोस्तों मेल कैंडिडेट्स के लिए 9105 पोस्ट है और 107 पोस्ट फीमेल कैंडिडेट्स के लिए है। चलिए ट्रेड के अनुसार हम लोग यहाँ पर पोस्ट की देखें कितने पोस्ट के लिए भर्ती है तो हम लोग देखते हैं ड्राइवर पोस्ट के लिए यहाँ पर दो हज़ार तीन सौ बहत्तर खाली पद है। और इसके लिए Qualification की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप मैट्रिक पास हैं और आपके पास एचएमवी ड्राइविंग लाइसेंस है तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। वहीं दोस्तों मोटर मैकेनिक व्हीकल की बात करें तो यहाँ पर 544 पोस्ट के लिए ये भर्ती निकल के आई है। Qualification यहाँ पर टेंथ पास यानी कि मैट्रिक पास के साथ साथ आईटीआई सर्टिफिकेट रिलेटेड ट्रेड में मांगा गया है। वहीं दोस्तों आगे हम लोग अगर देखें तो मोची के लिए यहाँ पर एक सौ इक्यावन पोस्ट है, कारपेंटर के लिए एक सौ उनचालीस पोस्ट है, टेलर के लिए दो सौ बयालीस पोस्ट है, आ, ब्रश बैंड के लिए एक सौ बहत्तर पोस्ट और पाइप बैंड के लिए इक्यावन पोस्ट, बिगुलर के लिए एक हज़ार तीन सौ साठ पोस्ट, माली के लिए बानबे पोस्ट, पेंटर के लिए छप्पन पोस्ट और कुक और वाटर कैरियर दोनों मिला के यहाँ पर चौबीस सौ पचहत्तर पोस्ट है। वहीं दोस्तों आगे बढ़े और यहाँ पर धोबी के लिए देखें तो धोबी के लिए चार सौ छः पोस्ट है, बार्बर के लिए 304 पोस्ट और सफाई कर्मचारी के लिए 824 पोस्ट, यानी कि टोटल बात करें तो यहाँ पर नौ हज़ार दो सौ बारह पोस्ट है। दोस्तों यहाँ पर जैसे Qualification की बात करें तो ड्राइवर के लिए यहाँ पर मैंने बता दिया टेंथ के साथ साथ एचएमवी ड्राइविंग लाइसेंस होना जरूरी है। मोटर मैकेनिक व्हीकल के लिए टेंथ पास के साथ साथ आईटीआई सर्टिफिकेट होना जरूरी है। वहीं दोस्तों नीचे दोस्तों अन्य ट्रेड पोस्ट के लिए यहाँ पर आपको टेंथ पास अगर आप हैं तो इस भर्ती में भाग ले सकते हैं। और दोस्तों साथ ही साथ जिस ट्रेड के लिए आप फॉर्म फिलअप कर रहे हैं उस ट्रेड के लिए आ, मतलब वर्किंग नॉलेज होना ज़रूरी है, ठीक है ना। चलिए और यहाँ पर दोस्तों अगर हम लोग आगे बढ़े और यहाँ पर हाइट की बात करें तो मेल कैंडिडेट्स के लिए हाइट मांगा गया है अदर कैटेगरी यानी कि जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए 170 सेंटीमीटर मांगा गया है। वहीं एसटी के लिए एक सौ बासठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर मांगा गया है। चेस्ट की बात करें तो यहाँ पर 80 से पचासी सेंटीमीटर अदर कैटेगरी के लिए और एसटी के लिए छिहत्तर से छिहत्तर से इक्यासी सेंटीमीटर मांगा गया है। वहीं दोस्तों फीमेल कैंडिडेट्स की बात करें तो अदर कैटेगरी के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर हाइट मांगा गया है और एसटी के लिए 150 सेंटीमीटर चेस्ट की कोई यहाँ पे रिक्वायरमेंट नहीं है फीमेल कैंडिडेट्स के लिए। तो इस प्रकार से दोस्तों आपको यहाँ पर डिटेल्स में मैंने बता दिया, आपको समझ में आ चुका होगा इस भर्ती के बारे में। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को ज़रूर से एक लाइक कीजिएगा। अगर आपको कोई जानकारी नहीं मिल पाई हो, आपको कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं। और ऐसे ही नए नए भर्ती के अपडेट पाने के लिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। धन्यवाद।